हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी लोग जान रहे हैं कि यहाँ पे एग्जाम SBI CLERK का हो रहा है और आप सभी लोग पीछे देख रहे हैं हमारे एक बहुत ही बड़ा हुजूम निकल रहा है। धीरे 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 अब एग्जाम की जो है हुजूम निकलती जा रही है और एग्जाम छूट चुका है और अभी हम लोग जल्दी ही आप सभी लोग के सामने एक बेस्ट एनालिसिस देंगे, सबसे सटीक, सबसे तेज। तो आज आ जाइए हम लोग के सामने एक कैंडिडेट्स हैं। आपका नाम क्या है सर?
ऋतुराज सिंह।
ऋतुराज सिंह, आपका एग्जाम कैसा हुआ पहले ये बताइए।
It was average, ठीक था।
हम्म।
ये था कि मुझे शायद थोड़ा और कर सकता था मैं।
ये आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है या सेकंड अटेम्प्ट है?
ऐसे मेरा SBI CLERK का फर्स्ट अटेम्प्ट है, लेकिन बैंकिंग मामले में चौथा या पांचवा है मेरा अटेम्प्ट।
ओके, तैयारी मतलब कर रहे हैं। तो कितना अटेम्प्ट किया आपने?
मेरे इंग्लिश में ट्वेंटी नाइन करे मैंने, और मैथ्स में ट्वेंटी सिक्स और रीजनिंग में थर्टी।
ओवरऑल कितना रहा?
ओवरऑल यही हो गया एट्टी फाइव।
85, वेरी गुड। अगर अगर देखें आउट ऑफ 100 तो 85 is a good score. तो एक्यूरेसी क्या रह सकती है आपके अकॉर्डिंग?
मेरे अकॉर्डिंग ninety two ninety five percent accuracy रहनी चाहिए, इतना कंफर्म है।
ओके, मतलब अच्छे से प्रैक्टिस किया आपने। तो सर आप ये बता सकते हो कि क्वांटिटिव एप्टीट्यूड या मैथ्स में क्या आया था?
मैथ्स में वही जैसे हम प्रैक्टिस करेंगे, आप अगर मॉक देते रहेंगे तो सब पता चल जाना है, लेकिन इस वाले में ज़्यादातर तो क्या बोलते हैं, सिंप्लीफिकेशन वाले क्वेश्चन ज़्यादा थे।
सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन कितने होंगे अप्रॉक्स?
एट एट क्वेश्चन थे सिंप्लीफिकेशन के।
आठ क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन के थे और अप्रोक्सीमेशन से
अप्रॉक्सीमेशन से फोर टू फाइव ऐसे क्वेश्चन थे, वो शायद मैंने कुछ छोटे उसमें और भी हो सकते हैं।
four to five. Okay okay, four to five question approximation के थे।
और
और एक और बात है जिसमें कि डीआई डेटा इंटरप्रिटेशन कितने क्वेश्चन आए थे?
जितना मैं अटेम्प्ट कर पाया उस टाइम बस एक ही डी I I है, उसके बाद शायद लास्ट में हो सकती है कि मेरे ट्वेंटी सेवन अटेम्प्ट ही हुए हैं, तो मुझे अभी तक एक ही दिखा।
ओके ओके, तो मतलब टाइम का वो जो ज़्यादा बाउंडेशन था इसीलिए, राइट?
हाँ या शायद
तो डेटा इंटरप्रिटेशन किस तरीके का आया था ये बता सकते हैं आप?
इजी था, बहुत इजी था। उसमें दिया हुआ था कि जैसे mall A, mall B, mall C, mall D, four mall थे और तीन दिन दिए थे, फ्राइडे सैटरडे संडे। तो उसमें दिया और डायरेक्ट दिया हुआ था कि उस उस मॉल में उस दिन इतने लोग आए, तो उसी रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन थे कि ये कितना परसेंटेज है, इनके बीच में कितना डिफरेंस है, इनके बीच में कितना रेशियो है, ये तो Question खुद ही देख लेते।
Okay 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 okay. तो अच्छा, अब तो ये डेटा इंटरप्रिटेशन में मतलब एक डीआई इन्होंने किया, बाकी 27 क्वेश्चन किया आपने, करेक्ट है। तो सर मैं दिखाना चाहूंगा एक बार जो हुजूम आ रही है पीछे से वो एक बार जूम किया जाए। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीजें ये निकल कर आ रही हैं कि क्या आपने डीआई क्या दो भी आ सकती हैं या एक ही आई थी?
मेरे हिसाब से कम से कम दो तो आनी चाहिए।
ओके, तो अर्थमेटिक के क्वेश्चन कितने थे सर?
अर्थमेटिक के भी थे मेरे हिसाब से, वो भी मैक्सिमम एट ही होंगे, ज़्यादा नहीं थे उसके।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो अगर हम लोग देखें यहाँ पे इंग्लिश का क्वेश्चन कैसा आया था सर?
इंग्लिश का काफ़ी ईजी था, लेकिन ये है कि लैंग्वेज जो ऐसी होती है ना कि वो अगर रेगुलर आपने वो किया हुआ है, क्या बोलते हैं हमने जैसे वोकेबलरी की हुई है, तो आप आराम से कर लेंगे बस रेगुलर।
इंग्लिश का
और वो कोई डिफिकल्ट लेवल की वोकेबलरी भी नहीं थी, आप अगर बेसिक लेवल की भी कर रहे हैं ना, रेगुलर कर रहे हैं तो भी हो जाएगा, तो इतना ईजी था आज का।
पजल कैसा आया था? पजल
पजल स्टार्टिंग में एक क्वेश्चन आया था, उसने बहुत उसमें ये नहीं दिया था कि मतलब उसमें बोला था कि सेवन पीपल हैं, एक के ऊपर मतलब ऊपर नीचे करके वर्टिकली खड़े हैं, ठीक है। तो हमको ये बताना था कि कैसे कैसे, उनका ये नहीं दिया था वन टू थ्री फोर उस टाइप से नंबर नहीं दिया था। तो उसमें कम से कम मेरे बनाते बनाते पाँचवें नंबर पे जाके मेरा वो ठीक से बना है।
ओके ओके
तो उसमें ज़्यादा टाइम कर दिया होगा, नहीं तो मेरे रीजनिंग पूरे थर्टी फाइव अटैम्प्ट होते, मॉक में भी इतने हो जाते।
तो ओवरऑल आपने मतलब आपके अकॉर्डिंग ये जो पेपर था ये इजी था, मॉडरेट था या हाई लेवल का था?
मॉडरेट।
मॉडरेट मतलब इजी टू मॉडरेट लेवल हम लोग कह सकते हैं कि ये पूरा का पूरा paper easy to moderate level आया था। और ये शिफ्ट सेकंड का एग्जाम हुआ है। आपका फिर से एक बार नाम बता दीजिएगा, सबको बताइएगा।
ऋतुराज सिंह।
आ, आप सभी लोग जो हैं अभी LIVE हैं और अभी आप सभी लोग का जो है आ, शो भी आएगा और आप सभी लोग सक्सेसफुल हो, बेस्ट विशेस फॉर you. और आप सभी लोग जो है जल्दी सक्सेसफुल हो और आप सभी लोग की तरफ से, हम लोग के एग्जामपुर परिवार की तरफ से जो है बेस्ट विशेज है, ठीक है। तो अभी हम लोग देख रहे हैं कि हमारे साथ एक और कैंडिडेट्स हैं और यहाँ पे धीरे धीरे जो है हम लोग कलेक्ट कर रहे हैं डेटा और भी ज़्यादा एक्यूरेसी निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि जैसा कि बच्चे ने बताया कि यहाँ पे क्या क्या किस अटेम्प्ट का क्वेश्चन आया। ज़्यादातर बच्चे ये बता रहे हैं कि मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन आया, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपने प्रैक्टिस कितनी की है, यहाँ पे आपने टेस्ट कितना दिया है। और अगर आपने प्रैक्टिस अच्छी की है तो बाय डिफॉल्ट आपने पेपर आपको मॉडरेट लेवल का ही लगेगा और हो सकता है इजी भी लगे। तो हम लोग एक और कैंडिडेट से मिलने वाले हैं और वो कैंडिडेट्स क्या है अभी आप लोग सुनते हैं, ठीक है। आ जाइए। तो आपका नाम क्या है सर?
आशीष सैनी।
आशीष सैनी। आप कहाँ से हैं सर?
सर मैं वैसे उत्तराखंड से हूँ बट अभी दिल्ली रह रहा हूँ नोएडा में।
ओके, तो आप क्या प्रिपरेशन कर रहे हैं?
Yes sir.
अच्छा, तो कैसा एग्जाम हुआ आपका?
एग्ज़ाम बहुत इजी था। मेरे क्वांट में ट्वेंटी सेवन हुआ है, रीजनिंग में थर्टी फोर हुआ है एंड इंग्लिश में मैंने नाइनटीन ही किया है एक्यूरेसी डिपेंड करते हुए, क्योंकि मुझे क्योंकि पहले और, और बार ऐसा होता था, पहले इंग्लिश खुल जाता था तो बच्चों को समझ नहीं आता था इंग्लिश में कितना क्वेश्चन करना है, इंग्लिश कम करना है ज़्यादा करना है, मेरी एक्यूरेसी कितनी है।
हम्म हम्म एग्जैक्टली
बट अभी इस बार इन्होंने चेंज कर दिया है, SBI ने पहले रीजनिंग खुल रहा है, उसके बाद क्वांट खुल रहा है, इंग्लिश खुल रहा है, then last में तो आप इंग्लिश में डिसाइड कर सकते हैं कि आपका मैथ रीजनिंग कैसा गया है, तो आपको कितना क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है।
हम्म हम्म, ठीक है। तो आपसे अगर ये पूछा जाए कि आज का जो लेवल था वो कैसा था?
आज का लेवल बहुत ईजी था, बट
आप आपके अकॉर्डिंग आप कह रहे हो कि इजी था, मतलब मैक्सिमम लोग ये कह रहे हैं कि इजी टू मॉडरेट था, मतलब हम ये नहीं कह सकते tough tough नहीं था।
easy to easy to नहीं, टफ नहीं था, इजी टू मॉडरेट कह सकते हैं। वो इसलिए कह सकते हैं क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चन जो थे तीन तीन के पेयर में या टू टू और थ्री के पेयर में दिए हुए थे। जैसे हम फाइव के पेयर में देखते हैं तो वो चीज़ें बहुत कम थी।
जैसे रीजनिंग में फॉर एग्जांपल
तीनों सेक्शन में सबसे ज्यादा परेशानी आपको कहाँ पे हुई?
परेशानी तो सर किसी में नहीं हुई।
नहीं नहीं, हाँ, ये तो आपकी प्रैक्टिसेस के ऊपर है कि आपको परेशान
थोड़ा सा थोड़ा क्वांट में टाइम टेकिंग हो रहा था।
क्वांटिटिव एप्टीट्यूड में। ओके ओके ओके।
हाँ तो क्वांट में थोड़ा सा टाइम ले गया, वो क्वेश्चन कम हुए, ट्वेंटी सेवन ही हो पाए।
तो अच्छा अच्छा, तो डीआई कैसा था, मतलब कुछ बता सकते हैं? जैसा कि एक कैंडिडेट्स मिले जिसमें कि मॉल बोल रहे थे कि मॉल के अकॉर्डिंग डीआई आया था, तो
हाँ वो उन्होंने सही बताया था, अभी मैं सुन रहा था, सेम ऐसी डी आई था, चार मॉल दिए थे और तीन डेज दिए थे और सिंपल सिंपल डेटा दिया था।
इसके अलावा भी कोई मॉल, इसके अलावा भी कोई डीआई थी?
नहीं नहीं, ये छः नंबर का डी आई था, छः क्वेश्चन थे इसमें।
छह क्वेश्चन थे।
जी, और इसमें क्वेश्चन थोड़े बड़े बड़े थे, मतलब पाँच छः लाइन के क्वेश्चन दिए हुए थे, उसको पढ़ने में टाइम लग रहा था बस, थोड़ा टाइम टेकिंग डी आई थी, बट वैसे इजी थी, सिंपल थी।
अच्छा, मतलब कैल्क ये कहते हैं, कह सकते हैं कि ओवरऑल कैलकुलेटिव थी और लेंदी थी।
कैलकुलेटिव, हाँ लेंथ ही कह सकते हैं एक तरीके से एग्ज़ाम को। जैसे रीजनिंग में आप पज़ल कह सकते हैं, तीन पज़ल जो है तीन तीन के पेयर में आई थी, तीन तीन नंबर की थी, और दो ही पज़ल थी जो पाँच पाँच के पेयर में थी।
मतलब ओवरऑल पजल पांच थी,
हाँ पांच पजल थी, तीन पजल तीन तीन के पेयर में,
मतलब पांच पज पांच पजल थी जिसमें कि तीन पजल,
तीन तीन क्वेश्चंस की थी और
तो तीन तीन पजल मतलब नौ क्वेश्चन हो गए,
नौ और दो पाँच पाँच की थी, दस।
तो उन्नीस क्वेश्चन पजल से आए थे। ओके, तो ये अगर पजल की बात करें तो इसमें सिलॉगिज्म का कितना क्वेश्चन आए थे?
जी।
सिलॉगिज्म के क्वेश्चन आए थे
स्लॉग्स के, हाँ सर ये थ्री टू फोर क्वेश्चंस थे।
थ्री टू, फर्स्ट शिफ्ट में भी थ्री टू फोर क्वेश्चन आए थे और यहाँ पे सिलॉगिज्म के क्वेश्चन जो थे यहाँ पे three to four second shift में भी आए थे। कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड
नहीं नहीं, कोडिंग डिकोडिंग नहीं आया।
सीरीज
सीरीज क्वांट में या फिर नहीं, हाँ सीरीज आई थी, क्वांट में आई थी आपकी, न्यूमेरिक सीरीज आई थी ओनली थ्री थ्री के पेयर में जो होती है।
अल्फा, हाँ दोनों में ही। अच्छा अच्छा, तीन तीन के पेयर में आई थी। इंग्लिश के बारे में क्या रहा आपका?
वो बहुत इंग्लिश काफ़ी इजी थी।
ज्यादातर बच्चों को इंग्लिश डराती है, ऐसा कुछ है क्या?
इंग्लिश डराने वाली होती है, वो इसीलिए डराती है क्योंकि नहीं, क्योंकि बच्चे एग्ज़ाम दे चुके होते हैं कई बार और वो अटेम्प्ट करके ज़्यादा आते हैं, बट इंग्लिश में मार्क्स कम आते हैं, एक्यूरेसी नहीं रह पाती बच्चों की इंग्लिश में, इसलिए वो टफ लगती है।
क्योंकि लोग डरते हैं। अच्छा, तो ओवरऑल यहाँ पे इंग्लिश के बारे में यही कहा जा रहा है कि एक्यूरेसी ज्यादा, मतलब ज्यादा आप लोग करके ना आए, उतना ही कीजिए जितना आ रहा है, जितना आपने नियम कानून पढ़े हुए हैं।
इंग्लिश आपकी इंग्लिश आपकी सबसे लास्ट में खुल रही है, तो आप अपना स्कोर देख लीजिए क्वांट रीजनिंग में कितना हुआ है, उस हिसाब से आप इंग्लिश में अटैम्प्ट कीजिए, गलत मत कीजिए, जितना करना है सही कीजिए, अच्छा कीजिए, अच्छा एग्जाम।
आउट ऑफ हंड्रेड में से आपने क्या आ, कितना अटेम्प्ट किया है?
मेरा एट्टी अटैम्प्ट हुआ है,
एटी अटेम्प्ट किया है, मतलब मतलब वेल स्कोर है, गुड, अच्छा स्कोर कहा सकता है।
बट इंग्लिश में एक्यूरेसी डिपेंड करती है, बाकी क्वांट रीजनिंग तो हंड्रेड परसेंट ही रहती है।
अच्छा अच्छा, तो अगर एक्यूरेसी आपकी कितनी, मतलब आपने प्रैक्टिस तो की होगी, तो एक्यूरेसी कितनी होगी आपकी?
नाइन्टी फाइव प्लस होनी चाहिए।
वेरी गुड, बहुत अच्छे। तो हम लोग ये एक शुभकामनाएं दे सकते हैं सर को कि इनकी एक्यूरेसी 95% है और इस बिहाफ पे हाँ कुछ बोलना चाहेंगे?
जी, आने वाले शिफ्ट के बच्चों के लिए बोलना चाहूँगा, और भी अभी नाइनटीन को एग्ज़ाम है और ट्वेंटी को एग्ज़ाम है, तो उनके लिए बोलना चाहूँगा कि आप किसी क्वेश्चन में फंसिए मत, क्योंकि आप मतलब पज़ल बनाते हैं तो आपको लगता है कि हाँ पाँच क्वेश्चन होंगे, बाद में आप देखते हैं तीन क्वेश्चन है, तो ऐसा हो सकता है आपकी शिफ्ट में भी, बट वो आप अटैम्प्ट करिए।
हाँ।
पज़ल सारी इजी आ रही है, पेपर सारा इजी आ रहा है, रीजनिंग में थर्टी फाइव सारे करने वाले क्वेश्चन है, एंड इंग्लिश आप सोच समझ के कीजिए।
मतलब ओवरऑल ये कह सकते हैं कि जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आप कर सकते हो।
आप क्वांट में जल्दी हाथ चलाने की कोशिश कीजिए, क्वांट में आप कम से कम पाँच अर्थमेटिक के क्वेश्चंस कर सकते हैं, बाकी सारा निपटाने के बाद मतलब थर्टी क्वेश्चन अराउंड आराम से हो सकते हैं।
अच्छा, मतलब ये एक अच्छी बात कही सर ने कि अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो। सर आपका एक बार फिर से शुभ नाम बताइए।
Sir Ashish Saini.
Ashish, best wishes for your exams और आपके अपकमिंग फ्यूचर्स के लिए आपको शुभकामनाएं एग्जामपुर परिवार की तरफ से। Thank you. तो हमारे साथ एक और कैंडिडेट्स हैं और हाँ, तो हमारे साथ आर के सर जुड़ना चाहेंगे और हमारे साथ हैं आर के सर। और आप जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ पे भीड़ है और ये भीड़ किसी और की नहीं है, ये एग्जाम की भीड़ है। SBI clerk का एग्जाम हो रहा है। हम अपने साथी से कहेंगे कि एक बार जूम करके दिखाएं, ये भीड़ देख सकते हैं आप सभी लोग। और ये आप सभी लोग को ये डेडिकेट करता है कि एग्ज़ाम इतना आसान नहीं है, किसी भी तरीके का एग्ज़ाम इतना आसान नहीं है। आपको तैयारी करनी पड़ेगी और मेहनत करना पड़ेगा। कंपटीशन बहुत हाई लेवल का जा रहा है। सर, आर के सर क्या कहना चाहेंगे?
सर बच्चों का जोश और उत्साह जो मैं देख रहा हूँ लिटरली मतलब अमेजिंग। बच्चे बहुत दूर दूर से आ रहे हैं, कई बच्चे ऐसे मिले हमें जो कोई अलवर से आ रहा है, कोई कहीं से आ रहा है, कोई एक लखनऊ से बच्चा आया है। मतलब SBI clerk, SBI का टैग लग जाए सर अपने आप में बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल।
SBI clerk हो, पीओ हो, एसओ हो, बच्चा बिल्कुल नहीं छोड़ता एग्जामिनेशन को। तो पिछली बार की तरह इस बार भी हमें वही जोश, वही उत्साह देखने को मिल रहा है जो हर बार देखने को मिलता है। तो लगातार हम हम सभी पूरी की पूरी Bankpur की टीम, आप लोगों को एक टीम हमारी जैसे कि आपको पता है कि स्टूडियो से LIVE है और एक टीम आपको ग्राउंड रिपोर्टिंग दे रही है, तो हमसे बेहतर हमें नहीं लगता सर कोई और दे रहा होगा आपको इस तरीके से, ताकि नेक्स्ट वाले शिफ्ट में जो भी बच्चा एग्जाम देने जा रहा है या जिसका नेक्स्ट सैटरडे को एग्जाम है उसको भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिल सकती है, है कि नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा सर, एग्जाम का लेवल अगर हम बात करें पूरा ओवरऑल जितने बच्चों का हमने इंटरव्यू किया, कैसा आप बताएंगे किस तरीके?
सर एग्जाम का लेवल तो सभी बच्चे बता रहे हैं कि सर मॉडरेट लेवल का आया था और ज़्यादातर बच्चे यही कह रहे हैं कि सर अगर आपने प्रैक्टिस की है तो इजी भी लग सकता है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि कैलकुलेटिव लेंथ आ रही है एग्जाम का लेवल। और इसमें ये एक सबसे ज़्यादा पॉइंट आउट किया बच्चों ने कि अगर आपने प्रैक्टिस की है अगर एग्जाम कैलकुलेटिव है तो आप उसमें ज़्यादा फंसिए मत, अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए। आपको क्या करना है कि जो चीज़ें आपको बहुत अच्छे तरीके से आ रही है, जिस पर पकड़ है, आप उसको तुरंत टैकल करके आगे बढ़िए।
बिल्कुल, मतलब
ये एक अच्छा तरीका हो सकता है, एक अच्छी स्ट्रैटेजी हो सकती है।
कोई ऐसा सर फंसा है क्या जो आउट ऑफ द बॉक्स पूछा गया हो, कुछ ऐसा आप बच्चे ने बताया क्या?
नहीं, अभी तक तो आउट ऑफ बॉक्स ऐसा कुछ आया नहीं है अकॉर्डिंग टू जितने भी कैंडिडेट्स से बात हुई है। और आ, बस एक ये थोड़ा सा आश्चर्य हो रहा है कि जो रीजनिंग में पजल जो आई थी ना, वो पजल तीन तीन क्वेश्चन या दो दो क्वेश्चन की तीन सेट आई थी और एक पजल पांच पांच छह छह क्वेश्चन की, ओवरऑल नौ क्वेश्चन आए थे। और अगर देखा जाए डीआई का भी लेवल काफी कैलकुलेटिव रहा था।
और इंग्लिश में भी जहां तक मैंने जाना बच्चों से बात करके, तो फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों में ना कोविड से रिलेटेड पूछा गया, यानी कि जो करंट इवेंट जो निकल चुके हैं उससे ही रिलेटेड ज़्यादा आ रहा है।
अच्छा,
और मैं लगातार बच्चों को बता रहा हूँ, बच्चे न्यूज़पेपर पढ़ो, अब समझ में आ रहा होगा उनको कि क्या अहमियत है। और कुछ वोकेबलरी तो बच्चे ने बताया कि सेम वही चीज़ आ रही है जो कि मैंने वोकैब की क्लास में कराई है। सुबह गौरव सर एडिटोरियल पढ़ाते हैं, बहुत शानदार क्लास होती है सुबह सात बजे, तो वहाँ से भी बच्चे को बहुत हेल्प मिल रही है। पूरा Bankpur का परिवार जो आपको यूट्यूब पर क्लास दे रहा है, वहाँ से कई चीज़ें फंस रही है। क्यों सर? बच्चे ये खुद, अभी कुछ बच्चे ने खुद पकड़ लिया हमको, हमें खुद बताया।
बिल्कुल बिल्कुल। मैं एक बार अगस्त सर से रिक्वेस्ट करूंगा कि सर एक बार कैमरे को यहाँ पे लाया जाए, जिससे कि एक थोड़ी सी बच्चों को स्ट्रैटेजी पता चले जो अपकमिंग एग्जाम देने वाले हैं। और ये जो सोच रहे हैं कि हलवा आने वाला, हलवा तो एग्जाम नहीं होने वाला है, ये एक तरीके से ऑब्वियस ही बात है, एग्जाम जो है आपका टफ होने वाला है, चूंकि इजी टू मॉडरेट है तो ज़्यादातर ये तो हो सकता है कि कट ऑफ ज़्यादा जाएगा। और अगर आप 80, अब मैं ये तो नहीं कह सकता कि आप 70 करके आओ या 80 करके आओ, तो हाँ ये सभी बच्चे जो तैयारी करके गए हैं उनका ये मानना है कि 80 अगर करके आते हैं या 70 टू 80 के बीच में रहते हैं, वो एक हैंडसम कह सकते हैं कि एक डिसेंट स्कोर हो सकता है अगर 99% एक्यूरेसी है तो।
हाँ, क्यूरियोसिटी है बिल्कुल।
तो सर एक बार यहाँ पे एक हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे अगस्त सर से कि अगस्त सर यहाँ पे एक बार आ जाएं। डिजिटल ऑनलाइन वाले सेंटर पे हम लोग नोएडा की सेक्टर बासठ में हैं और ये आप सभी लोग हुजूम देख सकते हैं। ये एक बहुत ही कंपटीशन दिखाता है कि कंपटीशन आने वाले डे पे कितना कंपटीशन होने वाला है।
और जोश और उत्साह भी दिखा रहा है यहाँ पे कि इतनी दूर दूर से बच्चे आए हैं। जनरली क्या होता है सर कि बहुत दूर जब सेंटर पड़ता है ना तो हम भी सोचते हैं एक पल को कि छोड़ो यार इतनी दूर कौन जाए, <laughs> लेकिन अभी बच्चों ने बताया मैं लखनऊ से, मैं यहाँ से, वहाँ से, सर
ऑब्वियस सी बात है, डेडिकेशन होना चाहिए। अगर आप में डेडिकेशन है तो आप कुछ भी कर सकते हो, कोई भी चीज़ें पॉसिबल जो हो, ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल है। आप बस प्रैक्टिस करो, तैयारी करो, डेडिकेशन रहे और एक्यूरेसी स्पीड को मैं सभी बच्चों से यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट हैं इन सबसे यही कहना चाहूँगा कि स्पीड और एक्यूरेसी पर ज़्यादा ध्यान दें और अगर ना आए तो आप उस पर नर्वस ना फील हों और सभी को बेस्ट विशेष मैं करना चाहूँगा सर।
चलिए, हाँ तो सर वही है कि एक्यूरेसी पे ध्यान देना है।
आप क्या कहना चाहेंगे?
कोई बच्चे जनरली बच्चे क्या सोचते हैं कि यार ये लास्ट के दो क्वेश्चन बचे हैं, चलो कर ही देते हैं, वो बस वो चलो कर ही देते हैं के चक्कर में क्या होता है ना, वो नेगेटिव में चला जाता है और वो 0.25, 0.5 से वो बच्चा फिर जब छूट जाता है ना तो बड़ा दुख होता है बाद में कि यार उस दो क्वेश्चन को जल्दबाजी में हमने कर दिया, छोड़ देते तो बेहतर था।
सर ये तो नहीं हो पाएगा। एग्जैक्टली एग्जैक्टली सर ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स होते हैं ना सर, उन लोग का एक ये मानना होता है कि फर्स्ट शिफ्ट में 80 करके आया है बच्चा और सेकंड शिफ्ट में भी जो बच्चा देने जा रहा है वो भी 80 करके आया, और थर्ड शिफ्ट में अगर 60 हो सकते हैं तो हम 80 क्यों ना करें। तो यहाँ पे हो सकता है गेम चेंज हो सकता है।
<laughs> राइट राइट, मेरा भी यही मानना है सर कि जैसे कि आपने अभी जस्ट बोला कि एक्यूरेसी बहुत ज़रूरी है।
आपका क्या कहना है?
अब मान लीजिए कि एक आप कैंडिडेट है, आपने आपने 80 किया लेकिन आपकी एक्यूरेसी बिल्कुल नहीं है, और मैं उसी पेपर में 70 या 60 करके आ रहा हूँ, मेरी एक्यूरेसी बेहतर है, तो मैं समझता हूँ कि मेरा स्कोर होना ज़्यादा पॉसिबिलिटी लगती है यहाँ पे, राइट।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो कहने का मतलब यही है कि ओवरऑल बात यही है, आउट ऑफ द बॉक्स कुछ नहीं आ रहा। प्रैक्टिस जितनी आपको करवाई गई है क्लास में, जितने आपको सेट्स दिए गए हैं, आप बस उसी पे ध्यान दो, उसी पे आपको फोकस करना है, क्योंकि अभी एग्जामिनेशन और भी है कई सारे। ऐसा नहीं है कि SBI clerk हो गया खत्म बाय बाय, ऐसा नहीं है।
बिल्कुल।
इसके बाद अभी आपका पीओ भी होना है, इसके बाद आपका एसओ भी आएगा आगे आने वाले टाइम में। तो उससे यहाँ से आपको ये सीखने को मिलता है कि आप सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस पे ध्यान दें, आउट ऑफ द बॉक्स अभी तक तो कुछ नहीं मिला, और अगर मिलता भी है तो एक या दो मार्क्स का हार्डली मिलता है, तो उनको छोड़ा भी जा सकता है, राइट।
एग्जैक्टली सही सही यहाँ पे तो मैं आ, उन बच्चों से भी मिला जो हमारे चैनल से हमारे आ, हाँ हमारे विंग से तैयारी की, और बहुत अच्छा लगता है कि जब बच्चे आ, पढ़ते हैं और आशीर्वाद लेते हैं और कहते हैं कि सर यहाँ से आपने हम लोग को हम लोग के साथ बहुत मेहनत की है, और ये एक अच्छी फीलिंग सी आती है।
पढ़ाई में खुद पहचान गए हमें,
एक गुरु होने का थोड़ा सा रिस्पेक्ट एक जो होता है ना कि गुरु एक एक के तौर पर हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि बच्चे जो हैं यहाँ पे एक भाई थर्ड शिफ्ट का एग्ज़ाम शुरू हो चुका है और बच्चे अंदर एंट्री कर चुके हैं फाइनली। अब आप लोग को ये डिसाइड करना है कि आप लोग इस भीड़ को देख के घबराना नहीं है। जैसे पाकिस्तान के परवेज मुशर्रफ अपने आ, पाकिस्तानी टीम से कहते थे कि घबराना नहीं है, मैं तो यही कहूँगा कि भाई आपको घबराना नहीं है, आपको अपना प्रेशर जो है वो कोप अप करना है। और साथ ही साथ कहते हैं ना कि जो मन के हारे हार है, मन के जीते जीत हैं।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल
तो अगर आपने यहाँ पे मन आपने तैयारी की और मन से हार गए तो आपकी हार हो ही जाएगी।
निश्चित है,
मैं आपसे यही कहूँगा कि मन के जीते जीत जीतिए, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है।
हार नहीं। तो चलिए इसी के साथ इस सेशन को करते हैं एंड। तो अभी आप बने रहिएगा हमारे साथ, इसके बाद थर्ड शिफ्ट का भी एग्जाम होगा तो उसमें भी हम ग्राउंड रिपोर्टिंग करेंगे। हमारी एक टीम स्टूडियो से भी एनालिसिस कर रही है, तो इसको अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाइए। और अगर आप लोग Bankpur यूट्यूब चैनल पे नए हैं, एग्जामपुर को तो लगभग सारे सब्सक्राइब कर रखे होंगे बच्चे, Bankpur यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो Bankpur को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर थर्ड शिफ्ट के साथ। Bye bye, take care, keep learning, keep growing. जय हिंद, जय भारत, thank you.
जय हिंद, जय भारत।